Jac delhi का phase two counselling का नया शेड्यूल आया है। जो पुराने वाला शेड्यूल था उससे ये वाला शेड्यूल डिफरेंट है और इसमें कुछ ऐसी बातें लिखी हुई है जो कि आपको जाननी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो चीज़ें हमें मिसअंडरस्टैंड हो रही थी, जो स्टूडेंट्स को डाउट आ रहे थे, वो सारे इसमें क्लियर कर दिए हैं। कौन कौन स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कितनी रजिस्ट्रेशन फ़ीस है, विड्रॉल करने का ऑप्शन आएगा या नहीं आएगा, वो सारी चीज़ें आपको पता चलने वाली है। तो बिना देरी किए मैं वीडियो को स्टार्ट कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको पी डी एफ दिख रही होगी सामने स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि कौन कौन से स्टूडेंट जो हैं वो एलिजिबल हैं फेज़ टू ऑफ काउंसलिंग के लिए। फेज़ टू ऑफ काउंसलिंग आपकी सात तारीख से स्टार्ट हो रही है। पाँच तारीख जो था वो पुराने वाले स्केड्यूल में डेट दी गई थी, लेकिन जो न्यू डेट है वो है सात दिसंबर। अब यहाँ पर कौन कौन से स्टूडेंट्स पार्ट ले सकते हैं काउंसलिंग में, उसमें से टाइप वन में ये सारे स्टूडेंट्स आते हैं जिन्होंने ऑलरेडी रजिस्टर कर लिया था बट उन्होंने कोई भी सीट होल्ड नहीं करी है, उनको सीट जो है वो मिली ही नहीं है, उनको कोई सीट ही नहीं मिली है, उन्होंने किसी में पार्टिसिपेट ही नहीं किया है। उसमें की उसमें भी आपके पास ऑप्शन आ जाते हैं कि those who were not offered any seat in phase one, आपको चार राउंड में कोई भी सीट अलॉट नहीं हुई है। All the admitted candidates who have withdraw their seats till four December, अगर आपने चार दिसंबर तक विड्रॉल करवा लिया है तब भी आप एलिजिबल हो यहाँ पर। अगर आप all those who were allotted a seat but did not pay the seat acceptance fee, आपको सीट एलोकेट हो गई थी बट आपने एक लाख बारह हज़ार रुपये फीस नहीं भरी थी, तब भी आप एलिजिबल हो फेज टू ऑफ काउंसलिंग के लिए। All those candidates who seats were cancelled due to some discrepancy in the documents, यानी आपको डॉक्यूमेंट्स के कारण, डिस्क्रिपेंसी के कारण आपको निकाल दिया गया था राउंड्स ऑफ काउंसलिंग से, तो आप फेज टू में दोबारा अप्लाई कर सकते। टाइप टू कैंडिडेट्स आते हैं, any candidate who had not registered during the previous round of counselling, such candidate will have to first register on the J A C Delhi portal and pay fifteen hundred as registration fee. It may be noted that the fresh registration will be open only for round five. तो ये आपके लिए लास्ट मौका होगा फ्रेश रजिस्ट्रेशन करने के लिए, अगर आपने jac delhi में अभी तक अप्लाई नहीं करा है, इसके बाद आपको मौका नहीं दिया जाएगा। उसके बाद टाइप टू में यहाँ पे आ जाते हैं ऑल एडमिटेड कैंडिडेट्स, यानी जितने भी कैंडिडेट्स हैं जिनको सीट मिल चुकी है पर उन्होंने फ्रीज नहीं करी है, एडमिशन नहीं लिया है, वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं। अब यहाँ पर प्रोसीजर लिखा हुआ है टाइप वन कैंडिडेट्स और टाइप टू कैंडिडेट्स के लिए। जो टाइप वन में आते हैं यानी जो एडमिटेड नहीं है किसी भी कारण से, वो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं पर उन्हें दस हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। यानी आपने सीट नहीं ली है, आपको या तो कोई सीट एलोकेट नहीं हुई, या फिर आपने सीट ही नहीं ली, या फिर आपने विड्रॉ कर लिया, या फिर डॉक्यूमेंट्स की तरफ से आपको निकाल दिया गया, तो आपको दस हज़ार रुपये देने पड़ेंगे फिफ्थ राउंड ऑफ काउंसलिंग में पार्ट लेने के लिए।
Will be allowed to modify their choice to as per the timeline. मैंने आपको बता दिया है कि जो टाइप वन के स्टूडेंट्स हैं उनको दस हज़ार रुपये देने पड़ेंगे फेज़ टू ऑफ काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए। अगर आप बिल्कुल नया रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो आपको पहले पंद्रह सौ रुपये देने पड़ेंगे, उसके बाद दस हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। और जो ये दस हज़ार रुपये हैं ये आपके सीट एक्सेप्टेंस फीस में यहाँ पे एडजस्ट कर लिए जाएंगे। लिखा हुआ है कि आपके एडजस्ट कर लिए जाएंगे और आपसे एक लाख दो हज़ार रुपये मांगे जाएंगे। एक लाख बारह हज़ार रुपये उन्हीं बच्चों से मांगे जाएंगे जो कि दस हज़ार रुपये नहीं। और इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है कि अगर आपको जो फेज़ टू ऑफ काउंसलिंग में सीट एलोकेट होती है और आपने जो दस हज़ार रुपये दिए हैं आप वो सीट को फ्रीज नहीं करते हो तो आपके दस हज़ार रुपये ये लोग रख लेंगे, आपको वापस नहीं मिलने वाले। ये चीज़ आप पहले ही जान लो। अब आप ऑलरेडी पार्टिसिपेट कर चुके हो तो आपको दस हज़ार रुपये देने की ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब ये है कि आपको कोई ना कोई सीट एलोकेट हो गई है, आपने एक लाख बारह हज़ार रुपये दिए हुए हैं, विड्रॉल भी नहीं करा हुआ है, फ्लोट पे रखा हुआ है ऑप्शन को, तो आपको कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने आप ही automatically phase two of counselling में पार्ट ले पाओगे। अब फिफ्थ राउंड ऑफ काउंसलिंग में क्या लिखा है, जो टाइप वन के स्टूडेंट्स हैं जिनको सीट एलोकेटेड होगी इस राउंड में उनको एक लाख दो हज़ार रुपये देने पड़ेंगे with in the specified period जो कि अनाउंस यहाँ पर होगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी जो है वो जल्दी से जल्दी स्टार्ट हो जाएगा और आपके jac delhi के सिस्टम में वो चीज़ शो हो जाएगी। कोई भी पेमेंट से रिलेटेड दिक्कत आती है तो मेल भी दिया हुआ है, यहाँ पे आप मेल कर सकते हो। इसके बाद for a candidate failing to pay the seat acceptance fee, तो उनके दस हज़ार रुपये आपके रख लिए जाएंगे, है ना। तो ये not refundable पैसा है आपका। टाइप टू वालों को यहाँ पर कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है, वो चाहे तो फ्रीज और फ्लोट कर सकते हैं, आपको कुछ भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको पुराने राउंड में कोई ना कोई सीट एलोकेट हुई है तो आपको सिर्फ चॉइस फिलिंग करनी है और कुछ नहीं करना आपको। In case who has been admitted upgraded in this round desires to continue his seat does not want to consider for upgradation to his her higher preference. अगर आपने फ्रीज कर दिया तो आप नेक्स्ट राउंड में अपग्रेड करने के लिए काबिल नहीं रहोगे, ये तो बात आपको ऑलरेडी पता है यहाँ पर। अब यहाँ पर सारे के सारे लिखे हुए हैं सिक्स राउंड में क्या क्या होगा, तो ये सब जैसा फिफ्थ राउंड में है बिल्कुल वैसा ही होने वाला है। यहाँ पर यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। रिवाइज शेड्यूल ये है कि आपको वैकेंट सीट्स जो है वो छः तारीख को दिखा दी जाएगी, यानी कल आपकी वैकेंट सीट्स आ जाएगी कि डी टी यू में इस ब्रांच में इतनी सीटें बची हुई हैं, ट्रिपल I T में इस ब्रांच में इतनी सीटें बची हुई हैं, एन एस यू टी में इतनी सीटें बची हुई हैं, जिससे कि आपको चॉइस फिलिंग का आइडिया लग जाएगा कि चॉइस फिलिंग आपको किस हिसाब से करनी है। I P U की भी कल आने वाली है और jac delhi की भी कल आने वाली है। इसी के बाद अगर आपको नए रजिस्ट्रेशन करने हैं तो आपको सात दिसंबर से आठ दिसंबर के बीच में मौका दिया जाएगा, चाहे आपको नया रजिस्ट्रेशन पंद्रह सौ रुपये वाला करना हो या फिर आपको दस हज़ार रुपये दे के नया रजिस्ट्रेशन करना हो। इसके बाद आपका राउंड फाइव का यहाँ पे लिखा हुआ है कि दस तारीख को रिजल्ट आपका डिक्लेयर हो जाएगा, पाँच बजे के बाद रात तक रिजल्ट आ जाएगा। ग्यारह तारीख को आपको एक लाख दो हज़ार रुपये देने हैं अगर आपको कोई सीट एलोकेट होती है, नहीं होती है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पर। और इसी के बाद आपकी कोई अगर डेफिशिएंसी होती है तो उसे आप पंद्रह दिसंबर तक ठीक कर सकते हो। विड्रॉल का ऑप्शन अभी तक अवेलेबल यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, हालांकि बाद में अलग से नोटिस आएगा विड्रॉल का, अभी कोई भी नोटिस यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। ऑनलाइन सीट फ्रीजिंग का यहाँ पे पंद्रह दिसंबर का ही ऑप्शन आ रहा है। सिमिलरली राउंड सिक्स आपका जो ख़त्म हो रहा है वो यहाँ पर आपका अट्ठारह दिसंबर को ख़त्म हो रहा है। और इसके बाद जो आपका स्पॉट राउंड होगा या फिर आप कह सकते हो अपग्रेडेशन राउंड होगा वो बीस दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगा, जिसकी भी हम बात करेंगे जब वो करीब आएगा। फिलहाल आप अपने राउंड फाइव और फेज टू ऑफ काउंसलिंग पे ध्यान दीजिए और जो भी मैंने आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई है आप एक बार रिकैप करके दोबारा से सुन सकते हो। कोई भी अगर आपको डाउट आ रहे हैं तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हो और साथ ही में टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो जिससे कि आपके डाउट जल्दी से जल्दी सॉल्व हो सके। अगर आपको मेरा पर्सनल सपोर्ट चाहिए फेज टू ऑफ काउंसलिंग में तो सिर्फ तीन सीट्स बची हुई हैं, आप फटाफट से जाके ले सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप चेकआउट कर लेना, आपको क्या क्या पर्क्स और बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को प्रेस कर देना सो that जो वीडियो है आपको टाइम पर मिल पाए, कोई भी वीडियो इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपसे मिस ना हो पाए। और वीडियो को लाइक जरूर से कर दिया करो यार, ताकि मुझे पता चल पाए कि सच में वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है या नहीं। कोई आपके रिलेशन में ब्रदर सिस्टर है जो jac delhi या I P U में पार्ट ले रहा है तो उस तक ये वीडियो को जरूर से पहुंचा देना, ताकि जो मैं एफर्ट्स लगा रहा हूँ वो उन लोगों तक उन तक ये वीडियो पहुँच पाए। तो गाइज अब इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई भी डाउट्स आते हैं कमेंट फटाफट से कर देना और जो भी अपडेट होगी आपको मिलती रहेगी। जब तक के लिए stay smart, take care of yourself, good bye.